कि देखिए तो यह हमारा कॉस्टन नंबर सेवन डिजाइन एफ़ेट एकसेट स्ट्रिंग्स देट डास नॉट एंड्स विट वन जीरो वन याने कि अब यह कॉस्टन का मीनिंग क्या है स्ट्रिंग्स क्या होनी चाहिए डस नॉट एंड्स विट वन जीरो वन और समेशन तो फिर से हमें 0,1 दिया हुआ है याने की इंपूट स्ट्रिंग्स का आएगी आने वाली है जीरो और वन्स की पर अब वैसी स्ट्रिंग्स एकसेप्ट होनी चाहिए जो 101 से खतम नहीं होती है आई बात समझ में तो मुझे एक बात बताइए सबसे पहली इस्टेप लेंग्वेज मैंने बोला 00 00 क्या यह एकसेप्टेड डेन क्या घर दीजिए इसको कुछ भी लिए लीजिए 10101010 जीरो अब मुझे बताइए यह एक बहुत सारे एक्जामपल ले सकते हैं बट फिर भी देखिए यहां पर हमारा टास्क क्या है कि दस नॉट एंड्स विट 101 याने 101 से खतम नहीं होनी चाहिए याने कि 101 उसके पीछे अगर नहीं आता है तो वह एकसेट होनी चाहिए और अगर वह स्ट्रिंग के पीछे 101 आ जाता है तो वह सब्सक्राइब क्या अने चाहिए रिजेक्ट होनी चाहिए ठीक है सिंपली इतना सा ही मिनिंग है कॉस्टन का पर अब हम क्या गरते हैं देखिए इधर सबसे पहले तो मैं क्या करता हूं यह घुली की लैंग्वेज है मैं पहले निकाल लेता हूं एक एफ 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 which ends with ends with 101 यानि कि मैं क्या करता हूँ उल्टा काम करता हूँ पहले मैं 101 अगर last में आता है strings के तो वो accept होनी चाहिए ऐसी F-A निकालता हूँ ऐसी हमने starting में 2-3 F-A निकाली थी अब मुझे बताइए यहाँ पे मैं L1 ले ले दा हूँ कि बही 101 आना चाहिए last में 11100 101 and so on यानि कि पीछे 101 आना चाहिए ends with 101 होनी चाहिए उसकी F-A निकालनी है अरे तो वो F-A निकालना तो बहुत ही simple है देखिए minimum compulsory string 101 आना चाहिए Q1 ठीक है 1 0 next Q2 Q2 और यह हो जाएगा हमारा Q3 ठीक है और यह हो जाएगा 101 यह मैंने क्या कर दिया compulsory transitions draw कर दिये कि 101 आना चाहिए last में तो minimum 101 ऐसी string है जिसमें 101 आ रहा है last में ठीक है तो मैंने यह compulsory draw कर दिया अब इसको complete कर दे चलिए देखिए इसको कैसे complete करेंगे पहला example पहला example ले लेता हूं मैं कि मुझे इसका जीरो वाला ट्रांजिक्शन ड्राउ करना है सच देट उसके पीछे 101 आना चाहिए इट मींस वह जीरो वाला ट्रांजिक्शन यहीं पर आना चाहिए अब मुझे Q1 का 0 वाला ट्रांजिक्शन ड्राउ हो चुका है Q1 का 1 वाला ट्रांजिक्शन ड्राउ करना है ठीक है देखिए हम ऐसा क्यों कर रहे हैं क्यों कि यह deterministic finite automata सीख रहे हैं हम और इसमें हर एक state ने जितने input symbols है उतने ट्रांजिक्शन इमिट करने ही चाहिए आई बात समझ में तो फिर मुझे बताइए अब की Q0 के दो ट्रांजिक्शन कंप्लीट होगा है Q1 का 0 वाला ट्राउ चुका है Q1 का 1 वाला ट्रांजिक्शन बागी है तो पहले Q0 से Q1 तब कैसे बहुचेंगे हम पीछे 01 कंपलसरी लेते आना चाहिए हमें तो मुझे बताइए कि यह 1 हमें यहीं पर लेना पड़ेगा सो देड हम यह 01 ले सकते हैं देखिए यह 1101 1101 आई बात समझ में ठीक है यह 1 वहाँ जाना चाहिए जो स्टेट से हम कंपलसरी ली कि 0 और 1 का ट्रांजिक्शन ले सकते हैं अरे वह तो हम Q1 से ही ले सकते थे चलिए बताइए क्यू टू के दो ट्रांजिक्शन होने चाहिए वन वाला हो चुका है जीरो वाला बागी है कोई बात नहीं उसके लिए मैं एक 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 एक्जांपल कर देता हूं यहां पे Q0 से Q2 तक कहसे पहुचेंगे 1,0 लेके 1 और 0 लेके हम Q2 तक बहुचे Q2 का कांसर ट्रांजिक्शन डौ करना है 0 वाला अब यह श्रिंग को एक्सेप्ट होने वाला बनाईए तो इसके पीछे 1,0,1 आना चाहिए अरे तो पूरा-पूरा ही आना चाहिए यह जो स्टेट है हमारी Q2 इसका 0 कहां जाना चाहिए वहां जाना चाहिए जिसके पीछे हमें गंपोसर एली 1,0,1 लेते हैंगा इट मीन्स की इसका 0 कहां जाना चाहिए इधर जाना चाहिए रही बात Q3 की चलिए देखे इधर Q3 के एक्जाम्बोस ले लेते हैं मैं 101 लेके कहां पहुचा Q3 पे अब Q3 का सपोर्थ मझे 0 वाला ट्रांजिक्शन ट्राउ करना है अब 0 वाला ट्रांजिक्शन ट्राउ करना है पहले तो यह श्रिंग को accept होने वाला बनाईए तो क्या यह श्रिंग के पीछे 101 आ रहा है क्या नहीं पर 10 आ रहा है तो इसकी पीछे सिर्फ एक वन भी आ गया तो मैं बोल सकता हूं कि इस श्रिंग के एंट विट 101 इट मींस कि यह 0 कहां जाना चाहिए जिसके पीछे हमें कंपल सरिली वन लेते आना चाहिए यानि कि यह जो है हमारा क्यू थ्री का जीरो वाला ट्रांजिक्शन कहा आना चाहिए इधर आना चाहिए चलिए देखी कैसे करके देखते हैं देखिए 10101 101001 आई बात समझ में ठीक है चलिए करना हैं कि पहले हम 101 तक क्या आत्राहू करना है मुझे वन वाला ट्रांजिक्शन वाला चैए तर इसके पीछे chemon और टांजिक्शन ले सकते हैं कि नहले सकते हैं ए ज Birds से नहीं का रहे का तानदिक्शन ले सकते हैं इधर आना चाहिए चलिए देखी इधर 101 101 then 101 101 accepted आई बात समझ में कियाने कि अब मैंने यह क्या कर दिया पहली स्टेप में मैंने क्या की एफे निकाली that accept strings with ends with 101 पर मुझे बताइए क्या मेरा question यह था मुझे के यह solve करना था बिल्कुल नहीं हमारा question था कि strings that does not ends with 101 हमारी language में आनी चाहिए यहने 101 से end नहीं होनी चाहिए ठीक है वैसी strings accept होनी चाहिए अरे यह machine के सुरू तो 101 से end होने वाली strings accept हो गई तो अब क्या करना पड़ेंगा अब क्या करना देखी इधर अब बहुत ही simple है यह examples मिटा देता हूँ मैं बहुत ही simple ही हमने starting में ऐसे problems देखे थे अब क्या कर दीजिए दो काम करना है यहाँ पर बताइए final state क्या है यहाँ फाइनल स्टेट को कर दीजिए non-final ठीक है और non-final non-final states को क्या कर दीजिए final state बस diagram क्या कर दीजिए same diagram क्या कर दीजिए same यानि कि मैं क्या करता हूँ दीजिए same diagram निकालता हूँ मैं q0 q1 q2 q3 यानि q3 final थी उसको मैं non-final कर दिया q0 q1 q2 non-final थे अब उनको final कर दिया transactions में कोई भी फरक नहीं आएंगा 101 ये जीरो इसी पिढ़का है इसका one transactions same contrary contributions same है टीक है यह 0 next और उसके बाद क्या है 11 उसके बार्द इसका दीर कहाह का ठाध ग्रीर आ रहा ठाध अब 20 कहाहा था धीक है तो चले देखिए तो यह हमारा क्या हो गया हमारी यह हमारी ए ojos और इस यहispelcolored यहां पर निकाली हुई है और अब क्या आने वाला है ठीक है अब यह हमारी जो डाइग्राम है यह हमारी क्या है डिजाइड यह जैसे हमारी पहली स्टेप्टी लेंग्वेज यह सेकेंड स्टेप है हमारी स्टेट ट्रांजीशन डाइग्राम यह हमारी फाइनल डाइग्राम जीरो जीरो देखिए फाइनल स्टेट पे हो और यह चाहिए seperti कोई और कि भी ऎडिलेते हैं कि क्या हो रिजरएंगी कैसे करके बिताता हूं इ Config chap 1 0 1 इस रिजय क्टेड चलिए यह एक और एक्जाम्पल या यह1 यह बीजेक्ट होनी चाहिए क्योंकि हमारी language क्या है तो यह चलिए देखते रिजेक्ट हो रही चाहिए ओन रही है तो यह सब श्रीच होनी चाहिए तो हमारा जो यह कॉशन है उसकी फाइनल डियागरम है यह डायगरम है तो हम यह problem में क्या सीखे कि अगर किसी ने आपको बोला कि भई it does not end with 101 चाहिए तो पहले आप end with 101 वाले diagram निकालिए जो बहुत ही simple है मैंने examples के साथ बताई आपको कैसे example लेकि मैंने इसके transitions complete किये और फिर क्या कर दीजे आप final state को क्या कर दीजे non final और non final states को क्या कर दीजे final states so that आपको क्या हो जाएंगा ये diagram आ जाएंगी और ये diagram जो है वो क्या करने वाली है जो भी strings 101 से end होने वाली है वो सबकी सब इसमें क्या होने वाली है reject होने वाली है ठीक है अब बाकी आप third step क्या है थर्ड step हमारा transition function है याने की ऐसा delta of q0 delta of q0,0 अरे q0,0 लेके कहां जा रहा है कहां जा रहा है q0,0 लेके q0 के पास ऐसे delta of q0,1 q0,1 कहां लेके जा रहा है q1 के पास ऐसे हमारे कितने transition आ जाएंगे r transitions आ जाएंगे ठीक है उसके बाद चौथी step टी transition table यहाँ पे आप q लिखिए यहाँ पे आप summation लिखिए summation में हमारा 0,1 है यहाँ पे q0,q1,q2,q3 ठीक है यह q0,0 लेके कहां जा रहा है q0,1 लेके कहां जा रहा है ठीक है next fifth step क्या है हमारी required machine m equals to m equals to क्या होता है ठीक है यह f यहाँ पे क्या हो जाएंगा देखिए यह capital F का description capital F का description यहाँ पे होने वाला है q0,q1,q2 क्यों हो ऐसा क्योंकि तीन final states है अरे यह हमारी final diagram है यह diagram हमारी कोई काम की नहीं है पर इस पे से ही हमने यह diagram बनाई तो आपको paper में solve करते हैं यह भी निकालना है और यह भी निकालना है आई बात समझ में चलिए देखिए तो q01,q2 और यह लिख लीजिएगा q q में तो सभी states आएंगी q3 b summation 01, delta हमने mention किया 34 step में q0 से यहाँ पे भी क्या है q0 ही है आई बात समझ में ठीक है तो शलिए अब देखते हैं next problem देखिए तो यह question number 8 design an FA that accepts strings which starts with 0 and ends with 1 याने कि अब summation से summation equal to 0,1 दिया हुआ है याने question का बोलना है कि आप क्या कीजिए ऐसी strings accept होनी चाहिए जो 0 से शुरू होनी चाहिए और 1 से खतम होनी चाहिए तो मझे बताइए minimum ऐसी कौन सी string जो इस language में आनी चाहिए 0,1 क्योंकि मैं 0,1 वाली string को ऐसा बोल सकता हूँ कि यह string 0 से चालो हो रही है और 1 से खतम हो रही है अरे yes easily बोल सकते हैं हम इसको फिर मैंने बहुत 0,0,0,0,0,1 यह भी एक्सेप्टेड और 0 से शुरू होनी चाहिए 1 से खतम होनी चाहिए बते नीदो कंडिशन है उसमें देखिए यह concept यह problem में हमें एक बहुत ही important concept शितने वाले हैं बहुत ही simple सा concept है वो but important है ठीक है देखिए सबसे पहले तो हमें क्या करना है मुझे बताइए सबसे पहले मैं base drawer लेता हूं जैसे मैंने अभी तक आपको mention बताया किया हुआ mention कि पहले base drawer करना है मिनिमूम ऐसी consisting जो आनी चाहिए देखिए 01 कम से कम आना ही चाहिए मैं काम करता हूं यह 0 यह ले लेता हूं मैं Q1 पे और यह लेता हूं 1 यह ले लेता हूं मैं Q2 पे जो भी state coming state ठीक है मैंने ले लिए अब मुझे बताइए सिर्फ 01 प्या है तो एक्सेप्ट होना चाहिए यह यानि कि मैंने क्या किया है पहले compulsory transaction से 01 वाली string क्या कर ली ड्रॉ कर ली अब क्या होना चाहिए अब यह diagram को complete करना है अगर तो अगर यह diagram को complete करना है तो यह तो हमारी इसको complete करते हैं इसको complete करेंगे तो मुझे बताइए हाँ next की क्यू जीरो का जीरो ट्रांजिक्शन हो चुका है क्यू जीरो का वन वाला ट्रांजिक्शन ड्रॉ करना है क्यों 0 गा तो मैंने लिया वन जैसे मैंने वन लिया पीछे सब्समें उसके 01 भी लिया या कुछ भी लिया तो यह जो वन से शुरू हो रही है जीरो से शुरू होनी चाहिए तो मुझे बताइए इसका वन कहां ट्रॉ करूँ मैं सब्समें इसका वन कहां किया ट्रॉ यहीं पर ट्रॉ किया मैंने तो मुझे बताइए इसका वन अगर मैंने यहां पर ट्रॉ किया तो क्या यह वैलिड है बिल्कुल नहीं अगर मैं इसका Q0 का 1 यहीं draw करूंगा तो क्या हो जाएंगा वो 101 वाली string पर accept हो जाएंगी पर strings 1 से शुरू होने ही नहीं चाहिए जो 0 से शुरू होने वाली है वो ही accept होनी चाहिए याने कि यह जो Q0 है Q0 का 1 का transition हमारा कहां जाना चाहिए कहीं नहीं जाना चाहिए क्योंकि मैं इसका 1 वाला transition अगर मैं यहां पर भी ले लूँगा तो भी वो क्या हो जाएंगा 1 1 accept हो जाएंगा यहां फिर मैं Q0 का 1 वाला transition Q2 पर ले लेता हूं तो भी 1 accept हो जाएंगा बट Q0 का 1 वाला transition emit होना ही नहीं चाहिए क्योंकि string starts with 0 है पर यह diagram क्या है हमारी पर यह diagram तो हमारी कौन है FA है तो यहां पर हमें क्या करना है Q0 का 1 हमें emit करना भी है और वो क्या होना चाहिए इट मीन्स कि यह question का meaning क्या हो गया कि अगर कोई string 1 से शुरू होती है ठीक है 1 से शुरू होती है तो वो क्या होनी चाहिए, सबकी सब reject होनी चाहिए, कोई भी string हो फिर वो, one zero क्यों न हो, one से शुरू होने वाली string reject होने चाहिए, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे, कि इसके जो one वाले transaction है, याने कि जो one से शुरू होने वाली strings है, उन सभी के लिए मैं क्या कर देता suppose मैंने ले ली यहाँ पे q3, और मैंने क्या कर दिया, मैंने कर दिया कि q0 का one कहां जाना चाहिए, q3 पे जाना चाहिए, ठीक है, और मैंने कर दिया, q3 state को मैंने क्या कर दिया, non final, और मैंने बोला, q3 का zero q3 पे ही जाना चाहिए, q3 का one भी कहां जाना चाहिए, q3 पे ही जान होंगी ठीक है 000 1111 ठीक है यह भी एक्सेप्ट नी होने चाहिए पर देखे हमारी जो FA है DFA mainly more specific DFA हमारी जो DFA है Deterministic finite automata उसका मानना यह है कि अगर आपको FA में given है summation equal to 0 1 तो हम जो यह machine निकालते हैं यह state transition डाइग्राम यह string ये machine ने कॉंसी strings process करनी चाहिए, सबी strings process करनी चाहिए, जो क्या होती है zeros और one से बनी हुई है पर उसमें से क्या होना चाहिए, दो बाते होनी चाहिए जो strings language में आती है वो सब accept होनी चाहिए, और जो language में नहीं आती है, वो क्या होनी चाहिए याने ऐसा नहीं है कि one से शुरू आने वाली strings हम इस पर process नहीं करेंगे yes, one से शुरू आने वाली strings हमें ये machine पर process करना है पर ये machine ने क्या करना चाहिए, वो strings को reject करना चाहिए तो मैंने यहाँ पर एक additional state ले ली, q3 नाम की, ये जो q3 नाम की state है इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है dead state, या फिर कोई इसको बोलता है trap state, या फिर कोई इसको बोलता है rejected state, ठीक है, dead state, क्यों dead state, मुझे बताइए, मुझे q0 याने की language के according, one से शुरू होने वाली strings language में आनी ही नहीं चाहिए, तो मैंने क्या कर दिया, q0 का one वाला transition एक ऐसी state पर लेके गया, जो एक dead state है, कैसे पता dead state है, क्योंकि वो q3 के, यानि कि ये एक non final state है, और यहाँ पर ये state पर आने के बाद, आप इसको कोई भी input symbol दो, वो process करके क्या करने वाला है, खुझ पर ही reject होने वाली है, one, देखें, मैंने आ लिया, one, उसके माद क्या है, 0, 0, 0, 3, 0, 3, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, string process हो गई, terminate कहां पर हुए हम, q3, q3 कौन है, non final state, it means कि this string is rejected, आई बाद समझ में, ये string, 4, 1, 0, 1, 1, 1, 1, next, 0, 1, हो गई, rejected, याने की, जितनी भी one से शुरू होने वाली strings है, हमारी, सबकी सब कहां जाने वाली है, q3 नाम की non final state पर, terminate होने वाली है, तो इसको हम क्या बोलते है, dead state, आई बाद समझ में, dead state का मतलब क्या, एक ऐसी non final state, जो क्या करेंगी, सभी input symbols, खुद परी process करते ठीक है, चलिए, तो अब मुझे बताइए, q0 complete हो गया, yes, देखिए, 0 और 1 दो transition उसने draw कर लिये, ठीक है, अच्छा, बताइए, q3 complete हो गई, yes, उसने 0 का transition भी input कर लिया, one का भी, dead state always, 0 और 1, दोनों transition का अहालेती है, खुद पर ही आते है, उसके dead state के, in general, ठीक है, next, अब य हम दो transition draw करना है, 0 वाला, चलिए, इसके लिए मैं examples construct करता हूँ, पहला example हम ले चुके है, पहला example, ठीक है, set an example, पहले मैं जो पताइए, q1 तक पहुचेंगे, कैसे हम, 0 लेके, मैं 0 लेके q1 तक पहुचा, अब q1 का मुझे क्या draw करना है, 0 draw करना है, अब ये string accept होने वाली हो ये वो state पे, तो मैं q1 से खड़े रहके compulsory 1 ले सकता हूँ, तो ये 0 कहा आना चाहिए, इसी पे आना चाहिए, चलिए देखिए, 001, 001, अच्छा, चलिए, एक काम कीजिए, अगर suppose each thing ऐसी रहती थी, अरे, तो भी ये accept होने चाहिए, 0 से शुरू हो रही है, 1 से खतम हो रही तीसरा example, मुझे बताइए, पहले q0 से q2 तक पहुचेंगे कैसे, 01 लेके, अब मुझे बताइए कि q2 का कौन सा transaction ट्राउ करना है, 0 वाला, 0 वाला transaction ट्राउ करना है, अब ये string को accept होने वाला बनाना है हमें, तो 0 से शुरू होन चाहिए, 1 से खतम, तो इसके पीछे में 1 लेन चलिए करके देखिए, ये process, 01, 01, 01, 01, आई बात समझ में, यह हो गया हमारी accepted, last example, किसके लिए, q2 का अभी तक 1 वाला transaction ट्राउ नहीं हुआ है, तो पहले q0 से q2 तक पहुचना हमें, तो q0 से q2 तक पहुचने के लिए हमें 01 लेना पड़ेंगा, अब हमें क्या करना है, अब हमें q2 का 1 वाला transaction ट्राउ करना है, अब यह q2 का 1 वाला transaction ट्राउ करना है, तो मुझे बताइए, पहले तो यह string को accept होने वाला बनाना है, तो इसके last में तो already 1 है, मुझे 1 ही चाहिए याने कि इसके पीछे कुछ नहीं भी आया, तो भी चलता है, 1 के पीछे compulsorily कुछ नहीं भी आया, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, it means कि यह 1 कहां जाना चाहिए, जिसके पीछे compulsorily हमें कुछ भी लेते नहीं आएंगा, तो भी चलता है, याने कि यह खुदी example process हो जाना चाहि यह और और मोर स्पेसिफिक मुझे बता ही कल दिल के ऐसा हो गया 10111111 बताइए क्या यह एक्सेट होना चाहिए और यह यह होना चाहिए क्योंकि यह जीरो से शुरूरा वन से खत्म होना देखे इधर 01 देन उसके पीछे कि दिने भी वना जाए वो क्या वने वाली है एक्सेट कर लीजेगा यह बहुत इंप्बोर्टन प्रॉब्लम था जिसमें हमने एक न्यूं कंसेट सीखा कौन सा कंसेट सीखा हमने डेट स्टेट का की क्यों दीर हो यानिकी वन से शुरू होने वाली सभी स्थिंग्स क्या होनी चाहिए थी तो कैसे मैंने वो सभी स्थिंग्स को व एक्जेक्ट three A's और यह गीवन है समेशन इक्वलस टू A कॉमर ब यानि कि क्या होना चाहिए इस ट्रिंग्स कैसी एकसेप्ट ओनी चाहिए जिसमें एक्जेक्ट तीन A जाने वाले हैं अब देखिए इस एक्जेक्ट तीन A आने वाले हैं इसका मुतलब हम ऐसा समझ सकते है कि language में suppose हमारा आ गया ए ए ठीक है ए बी ए बी ए बी कोई बात नहीं है ठीक है और suppose मैंने बुल दिया बी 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 ए ए ए ठीक है चलता है मैं नहीं बोला B B B B B B continue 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 and आखरी में 3 A आये last में ठीक है चलता है आने कि क्या आने चाहिए exactly 3 A आने चाहिए आने कि मुझे 3 से कम A भी नहीं चलते 3 से ज़्यादा A भी नहीं चलते ठीक है exactly 3 A आना चाहिए और B की कोई condition नहीं है B की कोई condition नहीं है का मतलब क्या suppose मैंने जैसे ले लिया यहाँ पर यहाँ पर यह यह यहाँ पर कितने भी B आजाए कोई फरक नहीं पड़ता पीछे कितने भी B आजाए कोई फरक नहीं पड़ता exact 3 A होने चाहिए B पर कोई restriction नहीं है ठीक है तो हम इसकी diagram कैसे draw करेंगे सबसे पहले तो मैं पूछता हूं आपसे कि यह minimum compulsory हमारा क्या आना चाहिए 3 A आने चाहिए तो मैं यहाँ से कर देता हूं Q0 A Q1 A next यह कर देता हूं मैं A तो यह हो जाएगा Q3 ठीक है तो यह हो गए हमारे 3 A 3 A भी आते है तो string क्या होनी चाहिए accept होनी चाहिए ठीक है तीन से ज़्यादा A नहीं चलते ठीक है कोई बात नहीं मुझे बताइए B पे तो कोई restriction नहीं है यह A के पहले भी A B आ सकते एक यह पहले A के बात भी आ सकते और यह second A के पहले और पीछे भी भी आ सकते यह इसमें मैं करता हूं कि कोई restriction भी पर नहीं है तो मैं क्या कर देता हूं फिक के transition में ऐन को C पर ले लें यह कोई problem नहीं है तो मैंने वी घ्र यह सार्था इस यह pasक यह श्च्रिंग है भी B automat then a b b b then again a आई बात समझ में यह दिखी इदर फिर से यहां पर इसके भी ठीक है मैं काम कर देता हूं इसको ऐसा कर देता हूं ows देट फिर यह टीश्री एकी बात भी अगर भी आने वाले हैं तो वह भी इसमीए क्या हो जाएंगे तो मुझे बताइए कि जितनी भी strings language में आने वाली है वो तो सब की सब accept हो जाएंगी बट जो strings language में नहीं आने वाली है वो क्या होनी चाहिए reject भी होनी चाहिए यही हमारे FA की definition और DFA की definition DFA आने क्या होता है हमारा deterministic finite auto ठीक है तो suppose कल जलके ऐसी कोई string आ गई A, B, A, B, A, B कितने A है इसमें टीन पर suppose चौथा भी A आ गया तो यह string क्या होनी चाहिए reject होनी चाहिए it means कि मुझे यह देखना है कि यह जो हमारी Q3 state है Q3 Q3 state तक पहुचेंगे कैसे हम टीने लेके पर जैसे ही चौथा A आया ठीक है जैसे चौथा A आया या फिर चौथा A के पीछे कुछ भी आ जाए एक बार अगर चौथा A आ गया तो वो string जो होनी चाहिए reject होनी चाहिए ठीक है तो मैं क्या करता हूँ यह Q3 का एक A वाला ट्रांजिक्शन मैं क्या करता हूँ एक Q4 नाम की dead state पर भेज़ देता हूँ ठीक है और यह dead state का A भी खुद पर जाएगा B भी खुद पर जाएगा देखिए हमें dead state का भी A और B का ट्रांजिक्शन ड्रॉग करना ही पड़ेंगा क्यों ऐसा क्योंकि यही हमारी DFA की definition है क्या definition है कि हर एक state ने दो input symbol अगर दो input symbols है तो हर एक state ने दोनों के लिए एक एक transition इमिट करना ही चाहिए कल चलके input symbols अगर 10 रहते थे देखेंगे हम आगे चलके कि जब summation में क्या रहेंगे 10 input symbols रहेंगे तब हर एक state ने 10 ट्रांजिक्शन इमिट करने ही चाहिए आई बात समझ में तो देखी इतर अब जैसे ही आप यहां पर वह process होने वाला है पर वह सबके सब terminate कहां पर होने वाले है q4 पर ही terminate होने वाले और q4 हमारी यह कौन है non final state है आई मत समझ में बहुत ही simple है तो यह क्या हो गया हमारा यह हमारा क्या हो गया डाइग्राम complete हो गई काय की डाइग्रम थी यह exactly three years आप जैसे ही तीन से कम यह लेने वाले हो तो भी आप क्या करने वाले हो अगर आप 0S लेते हो तो यहीं पर terminate होँगे एक लेते हो तो आप q1 पर terminate होंगे दो तो q2 पर तीन यह लेते हो तो तो ही आप final state पर पहुंचेंगे otherwise नहीं पहुच सकते हैं आई बात समझ में बहुत ही simple problem है इस से connected एक बोड़ा सा चेंज कर दिता हूं सब्सक्राइब ये यह कंडीशन मैंने सब्सक्राइब कर दी थी टिक है एक मिनिट में देख लेता हूं क्वेशन क्या है श्रिंग डेग्सेट्स एक्सेट्स एट्मोस्ट 3-2 एट्मोस्ट 3-1 जैसे कि मैंने ये exact 3As की जगह पे ले लिया strings that accept design app पे that accept strings that contains that contains क्या ले ज़े है एक मिनिट contains at most 3As at most 3 at most 3As ठीक है और फिर से summation equal to क्या दिया हुआ है summation equal to हमें फिर से क्या दिया हुआ है a, b ठीक है पहले तो मुझे बताइए ये at most 3As याने का इसका meaning क्या हुआ ये next question है काम कर दीजिए इसको ये question number 9 की जगह पे आप क्या ले लेता हूआ है 10 ले लेता हूआ at most 3As at most 3As का मतलब क्या एक ऐसी string एसी string याने की एसी सभी strings एक्सेप्ट होनी चाहिए जिसमें at most 3As आते है अब मुझे बताइए at most 3 आने की ज़्यादा से ज़्यादा ठीक है अब ये ज़्यादा से ज़्यादा 3 का मतलब क्या मुझे बताइए कल चल के suppose कोई string है जिसमें 0As आते है उसमें A एक भी नहीं है 0As मुझे चलते है अगर किसी string में A के आता है तो भी चलता क्योंकि at most 3As याने ज़्यादा से ज़्यादा कितने A आने चाहिए 3A आने चाहिए अरे तो ज़्यादा से ज़्यादा 3A आने चाहिए इसमें 0As आएँगे तो भी चलता एक A आएगा तो भी चलता उसमें 2As आएगे तो भी चलता 3As आएगे तो भी चलता ठीक है पर 3 से ज़्यादा नहीं आने चाहिए 3 से ज़्यादा क्या नहीं आने चाहिए A's नहीं आने चाहिए तो मुझे बताइए एक काम करते language लिग लेता हूँ है मैंने suppose लिया BBB अरे valid है? Yes, valid है कैसे पता? क्योंकि इसमें 0 number of A's आ रहे है और at most 3 A's का मतलब कितने A's आने चाहिए यहां तो string में 0 number of A's आने चाहिए यहां तो 1 A आना चाहिए यहां तो 2 A आने चाहिए so that आपको समझ में आ जाएंगा मैंने यह Q0 को क्या कर दिया? final कर दिया यह जो Q1 state है इसको भी मैंने final कर दिया और यह जो Q2 state है यह Q2 state को भी मैंने क्या कर दिया? final कर दिया Q3 को भी क्या कर दिया? मैंने final कर दिया पहले से ही है और ये इसको as it is रहने दिया और अब देखिए कि ये जो हमारा question है ये उसकी diagram है अब मुझे बताइए कि suppose किसी ने बुला भाई 0 number of A's आने चाहिए इडमीस completely ओ श्ट्रिंग 20 की होने चाहिए देखिए आप कितने number of B's ले लिए ये final state है ये accept हो जाएंगे कल चलके suppose मैंने बुला भाई एक ऐसी strings चाहिए जिसमें A की आने वाला है तो मैं ऐसा ले लेता हूँ B B B A B B बताइए कि ये string यहाँ पर accept हो रही है देखिए इधर B B B तीन बार A again B B देखिए ये Q1 final state है ये string क्या हो गई हमारी accepted हो गई कल चलके suppose 2 A आ गए अरे 2 A आ गए तो क्या कोई बात नहीं है देखिए तर ये B A B A B accepted कल चलके 3 A आ गए A A A ठीक है then B B मझे बता ही कि ये accept होंगी A A A B B देखिए accepted पर जैसे ही 3 से ज़्यादा A आएंगे वो accept नहीं होने वाली है याने कि मैंने उसी डाइगरम को क्या कर दिया थोड़ा सा चेंज कर दिया तो यह हमारे question number 10 याने कि at most 3 A's की डाइगरम हो गई आई बात समझ में बहुत ही simple था है इसलिए मैंने उसी problem को change करके आपको सिखा दिया ठीक है तो चलिए अब हम एक क्याम करते हैं यह भी आप नोट कर लीजे एक और example ले लेते है example number 11 example number 11 question है सपोस हमारा design and fa that accept strings that contain नहीं इसको मैं change कर देता हूँ question को थोड़ा सा simple question ले लेते हैं आया हुआ है paper में question ले लेता हूँ मैं design and fa that accept strings that starts starts with a b starts with a b यानि वो strings कहां से शुरू होनी चाहिए a b से शुरू होनी चाहिए यानि कि उसके starting के दो symbols क्या आने चाहिए a b अजा उसके पीछे क्या आना चाहिए कुछ भी चलता हमें उसके पीछे क्या आना चाहिए कुछ भी चलता हमें आई बात समझ में तो चलिए देखिए इदर कि क्या घरता हूं मैं अब यहां पे मैंने बोल दिया design an effect that accepts the strings that starts with a b और गीवन है summation equals to a, b बहुत ही सिंपल है देखिए इदर solution solution में language में सबसे छोटी string जो compressor यानी चाहिए a b और a b के पीछे b b b a b के पीछे a a a a b a and so on जो भी खीक है a b से शुरू होनी चाहिए तो एक काम करता हूं मैं मैं सबसे पहले तो minimum compulsory क्या होना चाहिए एक a होना चाहिए उसमें q1 और एक क्या होना चाहिए उसमें b होना चाहिए और यह q2 और इसको मैं कर देता हूं finder फिलाल तो मुझे बताईए कि suppose कल चलगे a b आ गया तो क्या हो जाएंगा यह a b accepted ठीक है string starts with a b देखिए यह a b सी start मुझे बताईए यह a b के पीछे कुछ भी आ गया तो क्या करता है कुछ भी आ गया तो हमें चलता है तो मैं काम करना हूं यह जो q2 state q2 का a और भी मैं क्या करता हूं उसी पर ले ले लेता हूं अब देखिए इधर a b b से start हुई और उसके पीछे कुछ भी आ जाए तो यहां complete है क्या नहीं अच्छा complete नहीं है कैसे बता क्योंकि यहां पर अभी तक मैंने q0 का b का transition draw नहीं किया और q1 का मैंने अभी तक a का transition draw नहीं किया ठीक है suppose suppose मुझे बताईए पहले तो यह summation हमारा क्या है a comma b अरे summation अगर हमारा a comma b है तो मुझे बताईए कर टेलके suppose a string आ गई और यह machine ने वो string को reject करना चाहिए तो इसके लिए हमारा देखिए इदर q2 के दो transition draw हो चुके है पर q0 और q1 का एक एक transition draw हुआ है remaining transition बाकी है मुझे बताईए strings a से चालू होनी चाहिए तो q0 का b कहा जाना चाहिए अभी थोड़ी देर पहले हमने सीखा q0 का b कहा जाना चाहिए एक dead state पे जाना चाहिए मैं suppose q3 ले लेता हूँ और q3 हमारी क्या है dead state तो q3 का a भी खुद पे आ जाएगा यहने अब b से चालू है जो भी strings होगी b से तो वो क्या हो जाएगा देखी जरी है ऐसा हो जाएगा b से चालू ही string b और उसके बाद क्या उसके बाद कुछ भी आ जाए तो वो क्या होना चाहिए non final state पे जाना चाहिए q3 हमारी क्या है permanent non final state है चली ठीक है q0 के दो transition हो गए एक और एक b का q1 का q1 का transition क्या q1 का मैंने b ट्रॉगर लिया और उसके बाद क्या आ गया अब क्यों को मुझे क्या ट्रॉग करना है यह वाला transition चलिए बताइए q0 से मैं q1 पर पहुचने के लिए मुझे क्या लेना है यह पहला example दूसरा example मुझे लेना पड़ेंगा अब मुझे मुझे बताइए q1 का मुझे कौन सा transition ट्रॉग करना है अब यह string को accept होने वाला बनाईए अरे तो हम यह string को accept होने वाला बनाई नहीं सकते क्योंकि हमारी जो यह है हमारी condition क्या है design and fa that accepts strings that starts with a b यानि वो क्या होनी चाहिए a b से शुरू होनी चाहिए और यहां पर तो starting में क् कोई string शुरू नहीं होनी चाहिए तो मुझे बताइए a के बाद अगर कोई दूसरा यह लेता है तो वह सब होनी चाहिए अगर कोई double a शुरू और पीछे कुछ भी आ जाए तो वह क्या होनी चाहिए reject हो चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेंगा यह जो स्टेट है इसका अभी जो a वाला ट्रांजिक्शन है वो कहां बेजना पड़ेगा dead state पर बेजना पड़ेगा और इसके लिए मैं अब new dead state create नहीं करता हूँ मैं क्या कर देता हूँ मैं same dead state को यूज करके यह जो q1 state इसका a b यहां बेज देते है so that अब देखिए अब अगर कोई strings b से शुरू हो रही है या फिर double a से कोई strings शुरू हो रही है तो यह सबकी सब strings क्या होने वाली है dead state पर ही जाने वाली है देखिए इदर यह b से शुरू होने वाली strings और यह डबल ए से शुरू होने वाली स्टिंग्स सभी के सभी इस पे डेट स्टेट पर ही जा रही है और जो स्टिंग्स अकेले ए से या फिर एबी से शुरू होंगी वही क्या आने वाली हमारी एकसेप्ट होने वाली है बहुत ही अच्छा प्रॉबलम है यह दोनों तीनों प्रॉबलम में लास्ट हमने क्या सीखा कि हाउ टो यूज डेट स्टेट का हम कैसे यूज कर सकते हैं ठीक है तो इतना कीजिए फिर बाकी हम और आगे देखते हैं आगे हम और इंटरस्टिंग औ आप मुझे बताइए मैसेज कीजिए हम उसको रिपिट ले लेंगे ठीक है कोई बात नहीं आपको समझेंगा जब यह प्रॉबलम समझेंगे तो जब हम इसके आगे के डिफिकल्ट प्रॉबलम भी लेने वाले हैं वह भी आपको बहुत इजी लगना शुरू हो जाएंगे एक दो दिन और होने दीजिए दो तिन दिन अगर और हो गए हमारे तीन चार लेक्टर्स हम और आगे बढ़ गए तो आपको बहुत डिफिकल्ट डिफिकल्ट प्रॉबलम भी इजी लगना शुरू हो जाएंगे एक ऐसी हमारी टेक्निक डेवलप हो जाएंगी अभी हमारे एफे के बहुत सारे टाइप्स बाकी है और बहुत सारे लॉजिक्स हमारे बाकी है अब आगे हम जो प्रॉबलम में अलग लॉजिक रहेंगा यह थोड़े से सेम टाइप के जो थे एंडिंग विट्स रफ स्ट्रिंग वाले वो हमने देख लिया अब हम देखते हैं आप